भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच अगला जो तीसरा टी ट्वेंटी मैच है वो यहाँ पर होलकर स्टेडियम इंदौर में देखने को मिलेगा, क्योंकि पहले ही भारतीय टीम ने दो जीरो से श्रृंखला को जीत लिया है। दो मैचों में साउथ अफ्रीका को बुरी तरह से भारतीय टीम ने हराया था और पिछला जो मैच देखा गया था उसमें भारतीय टीम ने दो सौ सैंतीस का स्कोर किया, जो पहाड़ जैसा स्कोर, जिसके जवाब में दो सौ इक्कीस पर साउथ अफ्रीका की टीम समट गई थी। यहाँ पर बात करते हैं अगला जो मैच होने वाला है लास्ट और अंतिम मैच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का, वो यहाँ पर साउथ अफ्रीका जीतना चाहेगी, लेकिन इंडियन टीम यहाँ पर काफ़ी मजबूत नजर आ रही है। और इंडियन टीम का जो Pitch report है होलकर स्टेडियम इंदौर की, उसके हिसाब से बात करें तो इंडियन टीम ने यहाँ पर जो बहुत ज़्यादा स्कोर किया है और यहाँ पर जो है गेंदबाजों को सपोर्ट मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर स्कोर हाई स्कोर का जो रिकॉर्ड है वो भी इसी स्टेडियम पर माना जाता है। तो यहाँ पर इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच रोहित शर्मा का जो सर्वाधिक दो सौ छियासठ रनों का स्कोर है वो यहाँ पर देखने को मिला है। तो यहाँ पर जो है दो सौ छियासठ रन रोहित शर्मा ने बनाए है। तो यहाँ पर जो बेहतरीन बल्लेबाजी है वो की जा सकती है रोहित शर्मा के द्वारा। तो यहाँ पर जो इंटरनेशनल मैचों में बात करें तो पाँच मैचों में से तीन मैचों ने पहले जो यहाँ पर बैटिंग करने वाले ने यहाँ पर टॉस जीतकर बैटिंग करने वाले ने जीत हासिल की और दो मैचों में गेंदबाजी पहले करने वाले ने यहाँ पर जीत हासिल की। तो यहाँ पर जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले यहाँ पर जो है बैटिंग करना पसंद करेगी। तो इस हिसाब से बात करें तो यहाँ पर जो टीम पहले खेलेगी वो यहाँ पर जीतने का प्रबल दावेदार रहेगी और फास्ट बॉलरों को यहाँ बॉलरों को यहाँ पर उछाल मिलती है। तो यहाँ पर फास्ट बॉलर ज़्यादा विकेट लेने में कामयाब होगी, क्योंकि यहाँ पर फास्ट बॉलर सपोर्टिंग पिच मानी जाती है और यहाँ पर उछाल बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो फास्ट बॉलर है उस हिसाब से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करें। सबसे पहले डिकॉक को सेलेक्ट करें, क्योंकि डिकॉक ने यहाँ पर पिछले मैच में बेहतरीन किया था। दिनेश कार्तिक ने भी यहाँ पर कुछ रन बनाए थे, लेकिन यहाँ पर बैटिंग नहीं आ पाई, लेकिन इस मैच में आ सकती है क्योंकि विकेट ज़्यादा जाने के चांसेस यहाँ पर देखने को मिले। रोहित शर्मा, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, के एल राहुल चारों ने पिछले बेहतरीन मैच में पिछले मैच में बेहतरीन स्कोर किया है, 50 के आसपास का स्कोर किया है चारों ने। तो यहाँ पर आपको बात करें तो यहाँ पर चारों ही भारत के लिए इंपॉर्टेंट है। किसे हम बाहर करें और किसे अंदर करें, इसका जो है रिस्क आपको लेना होगा कि किसको आप अंदर कर सकते हैं और किसको आप यहाँ पर बाहर कर सकते हैं। तो फिलहाल बात करें डेविड मिलर ने बेहतरीन प्रदर्शन किया, तो डेविड मिलर जो है इंग्लैंड की सॉरी जो डेविड मिलर है वो आपके लिए साउथ अफ्रीका की तरफ से बेहतरीन यहाँ पर नज़र आ सकती है। तो यहाँ पर फिलहाल इस तरीके से हम यहाँ पर सेट करते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में आप माकन राम को ले लीजिए, एक माकन राम आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर रबाडा ने पिछले मैच में नहीं किया था कुछ भी और यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए। नॉर्थ जे को ले हर्षद पटेल, नगीडी और दीपक चाहर ने एक विकेट लिया था। महाराजा को आप ले सकते हैं क्योंकि महाराजा ही एकमात्र ऐसे बॉलिंग थे जिसने पिछले मैच में विकेट चटकाया था साउथ अफ्रीका की तरफ से। तो यहाँ पर ये टीम आपके लिए आ रही है। दो बल्लेबाज आपको यहाँ पर दो बॉलिंग है, अब दो आपको यहाँ पर बैट्समैन और सेलेक्ट करने हैं। तो एक यहाँ पर आप कर सकते हैं भारत की तरफ से। यदि आप Pitch report की बात करें तो उमेश यादव खेलते तो उमेश यादव को, लेकिन उमेश यादव यहाँ पर नहीं खेलने वाले। भुवनेश्वर कुमार भी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है।
तो भारत की टीम से कौन यहाँ पर बेहतरीन बॉलिंग कर सकता है? यजवेंद्र चहल को पिछले मैच में नहीं खिलाया गया था। हर्षल पटेल को आप ले लीजिए, क्योंकि हर्षल पटेल ही आपके लिए यहाँ पर बचे हुए। दीपक चाहर को आप ले सकते हैं चाहे तो, लेकिन दीपक चाहर को फ़िलहाल आप यहाँ पर ड्रॉप कर दीजिए, क्योंकि दीपक चाहर आपके लिए यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो ऑलराउंडर सेक्शन में कोई भी आपके लिए फिट नहीं बैठ रहा है, तो फिर आप यहाँ पर दीपक चाहर को ही मौका दे दीजिए, क्योंकि जो है साउथ अफ्रीका की तरफ से आपके पास दो बॉलर ऑलरेडी हो चुके हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में माकन राम आपके लिए परफेक्ट रहने वाले और यहाँ पर महाराजा आपके लिए परफेक्ट रहने वाले। तो इस प्रकार से ये टीम आप यहाँ पर बना सकते हैं, क्योंकि पिछले मैच की बात करें तो इस प्रकार से यहाँ पर देखने को मिला। यहाँ पर यदि विराट कोहली को आप ड्रॉप करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर विराट कोहली या के राहुल दोनों में से, क्योंकि यहाँ पर के राहुल ने भी बेहतरीन किया, विराट कोहली ने पिछले मैच में बेहतरीन किया, उससे पहले ज़्यादा कुछ नहीं किया है। यदि आप एक जो है बैट्समैन ज़्यादा बढ़ाना चाहते हो विराट कोहली को आप यहाँ पर ड्रॉप कर दीजिए या आप के राहुल को ड्रॉप कर दीजिए, क्योंकि ओपन सेक्शन से यहाँ पर ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती। यहाँ पर इंग्लैंड की तरफ से आप लेना चाहते हैं डेविड मिलर को आप ले ही लिए, पहले ही डेविड मिलर आपके लिए सेलेक्टेड है। और यहाँ पर आप एक और सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर के राहुल को ड्रॉप करें और के राहुल के जगह आप यहाँ पर बुआमा को सिलेक्ट करें या रोसो को आप सिलेक्ट कर लीजिए, रोसो आपके लिए बेहतर हो सकते हैं। तो ये टीम कॉम्बिनेशन आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो काफ़ी डिफिकल्ट होने वाला है, क्योंकि रोहित शर्मा को यदि आप कैप्टन बनाते हैं तो यहाँ पर विराट कोहली आपके लिए जो है, डेविड मिलर आपके लिए है अवेलेबल है, क्योंकि डेविड मिलर ने भी बेहतरीन प्रदर्शन यहाँ पर किया है। तो रोहित शर्मा को आप कैप्टन यहाँ पर बना सकते हैं और यहाँ पर महाराजा को वाइस कैप्टन के लिए आप सेलेक्ट कर सकते हैं या माकन राम को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये टीम आपके लिए एक परफेक्ट टीम साबित हो सकती है। यहाँ पर देखिए जो इंडियन टीम से है वो हमने यहाँ पर छः प्लेयर सेलेक्ट किए और यहाँ पर पाँच साउथ अफ्रीका प्लेयर से दो विकेट कीपर, पाँच बैट्समैन, एक ऑलराउंडर के साथ तीन बॉलिंग सेक्शन के साथ हम गए। तो टॉस आने के बाद कौन सा प्लेयर बाहर होता है और कौन सा अंदर को होता है उसके हिसाब से हमें टीम फिर से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।